अगर आंदोलन बंद हो गया तो मराठा आरक्षण की क्या गारंटी है? मनोज जरांगे ने CM शिंदे से किया सवाल। मुंबई में हुई सर्वदलीय बैठक में मराठा आरक्षण के लिए प्रतिबद्धता जताई गई, लेकिन समय मांगे जाने की आलोचना करते हुए शिवबा संगठन के नेता मनोज जरांगे पाटिल ने अंतरवाली सराती गाँव में आठ दिनों से कर रहे भूख हड़ताल खत्म करने से इनकार कर दिया। उन्होंने बुधवार की रात से पानी पीने भी बंद करने की धमकी दी। मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे द्वारा बुलाई गई बैठक में जरांगे पाटिल से सहयोग की अपील की गई और उनसे भूख हड़ताल खत्म करने और पिछले चार दिनों से महाराष्ट्र के कुछ हिस्सों में फैली हिंसा को खत्म करवाने का आग्रह किया गया। जरांगे ने महाराष्ट्र सरकार से पूछा ये सवाल। जरांगे पाटिल ने गाँव में एक मंच पर गद्दे पर लेटते हुए
राजधानी हम सबकी राजधानी ला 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 राजधानी ओ राजधानी। Rajdhani garment junction ladies.
Media कर्मियों से कहा, मेरी भूख हड़ताल के आठ दिनों के बाद भी सरकार समय चाहती है। उन्हें कितना समय चाहिए और क्यों, इसकी क्या गारंटी है कि अगर हम उन्हें और समय देंगे तो हमें वास्तव में कोटा मिल जाएगा। उन्हें केवल समय बर्बाद करने के लिए इस तरह और समय की मांग नहीं करनी चाहिए। इससे पहले मराठा कार्यकर्ता ने कहा था कि उन्हें सीएम पर कोई भरोसा नहीं है और बुधवार को उन्होंने एक कदम आगे बढ़कर कड़वाहट भरे लहजे में कहा कि सभी राजनीतिक दल एक जैसे हैं, वे सिर्फ मराठाओं के सवालों को नजरअंदाज कर रहे हैं। जरांगे ने त्यागा जल। जरांगे पाटिल ने अपनी मांग दोहराई कि जब तक समुदाय को पूर्ण कोटा नहीं दिया जाता वे अपनी भूख हड़ताल जारी रखेंगे और बुधवार रात इसे और अधिक सख्त कर देंगे, पानी पीना भी बंद कर देंगे। उन्होंने कहा कि सर्वदलीय बैठक में क्या चर्चा हुई, इसमें मेरी कोई दिलचस्पी नहीं है। मैं जवाब चाहता हूं कि आप सभी मराठाओं को कुणबी जाति प्रमाण पत्र जारी करने जा रहे हैं, हम अपने विचार बताएं। मराठा जानना चाहते हैं। मराठा कभी किसी को धोखा नहीं देते या विश्वासघात नहीं करते। डिप्टी सीएम पर निशाना। डिप्टी सीएम देवेंद्र फडणवीस पर निशाना साधते हुए उन्होंने कहा, फडणवीस को यहां आकर हमसे मिलने दीजिए, मराठा उन्हें नहीं रोकेंगे, हम उनकी सुरक्षा भी सुनिश्चित करेंगे। हमने उन्हें बातचीत के लिए आमंत्रित किया, लेकिन वे नहीं आए। वे जानबूझकर समय मांगकर समुदाय को भड़का रहे हैं। मैं अपनी टीम से चर्चा करूंगा और तब फैसला करूंगा। शिवबा संगठन प्रमुख ने फडणवीस की आलोचना करते हुए कहा कि अब सरकार इस सप्ताह की शुरुआत में हुई हिंसा के लिए मराठाओं के बच्चों के खिलाफ आपराधिक मामले दर्ज करके उन्हें निशाना बना रही है।